Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आपको बताया, आज मौसम बहुत ही ठंडा है क्योंकि दो तीन दिनों के बाद स्नोफॉल होने वाला है, तो इसलिए मौसम कुछ दिनों से बहुत ही ठंडा ठंडा सा लग रहा है। तो इस ठंडे के मौसम में हमने सोचा कि हम कुछ आज गर्मा गर्म बनाएं, तो हम बना रहे हैं आज गर्मा गर्म कचौरियाँ। तो आइए मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहती हूँ, तो आप मेरे साथ बने रहे और वीडियो को एंड तक देखते रहे। तो मैं आपको बताती हूँ किस तरह से बनाई जाती है कचौरियाँ।
हेलो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने ली है एक कौली में मूंग। ये मैंने रात को भिगो के रखी हुई थी और मैं आपको दिखा रही हूँ। ये है दले मूंग जो मैंने भिगो के रखी हुई थी। मैं दले मूंग की जो है मैं कचौरी होती है, मतलब जो आटा होता है, हमने गूंदा हुआ आटा, उसमें हमने स्टफिंग करनी है। किसी भी दाल की कर सकते हो, कोई भी चीज़ जो आपके पास हो अवेलेबल हो उसकी आप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर लिए है मूंग, तो मैं उसकी स्टफिंग कर रही हूँ। तो मैंने उसे अच्छे से पीस कर उसका पेस्ट तैयार कर लिया है। यहाँ जो मैंने कुंडी है उसमें इसका पेस्ट तैयार करके किसी बर्तन में इसे इकट्ठा करना है धीरे धीरे करके। और एक बर्तन मैंने यहाँ पर आटा गूंद के रखा है और ये आटा भी हो गया है बिल्कुल तैयार। तो तभी मैं इसके लिए स्टफिंग तैयार कर रही हूँ। ये मैंने दो घंटे पहले इसे आटे को गूंद के रखा हुआ था और ये उबल भी गया है। तो मैं इसमें मूंग की दाल में स्टफिंग के साथ साथ मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, मिर्च, मसाले, जो भी आपके पास इसके लिए जो भी आप डालना चाहते हो चटपटा सा मूंग की दाल के अंदर। तो मैंने इसके लिए कुटी है प्याज और इसमें इसमें डाल रही हूँ मिर्च। मिर्च के साथ साथ जो भी मुझे यहाँ मसाले के मसाला दानी में जो जो भी मुझे दिखाई दे रहा है हरा धनिया, तो मैं इसमें डालूँगी हरा धन हरा धन सूखा धनिया। जो भी आपके पास गरम मसाले वो आप इसमें डाल सकते हो। तो जैसे मैंने इसमें डाला है धनिया और मैं डाल रही हूँ इसमें ज़ीरा। आप डाल सकते हो एक दो चम्मच ज़ीरा डाल सकते हो। और इसमें नमक, कोई भी आपके पास पिसा हुआ मसाला हो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। और मैंने हल्दी डाली है और अब मैं इसे अच्छे से इसे कूटूँगी कुंडी की हेल्प से। और इस तरह से अच्छे से इसे कूटना है। जितना अच्छे से हम इसमें इसे कूटेंगे उतना अच्छा हमारे पास जो है इसका पेस्ट तैयार होगा।
और उतना अच्छा हमारा जो ये रोटी के अंदर जो स्टफिंग होगी वो बहुत अच्छी होगी। जितना सॉफ्ट हमारा पेस्ट होगा, उतनी हल्की हमारी रोटी खाने के लिए होगी। उतनी अच्छी हमारी कचौरियाँ बनेगी। तो मैं यहाँ इस तरह से कुंडी की हेल्प से इसे कहते हैं, जो पत्थर का होता है, इसे हम कुंडी कहते हैं अपनी लैंग्वेज में। तो हम इसमें अच्छे से इसे कूट रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हो। और इसके बाद मैंने इसमें जो मैंने पेस्ट तैयार किया तो उसमें मैंने ये मसाले सारे ऐड कर दिया और इसे मैं अच्छे से इसे मिला रही हूँ और ये मसाले चारों तरफ़ से इसमें लगने चाहिए। तो जो मैंने ये बनाया है पेस्ट, इसे अपने हाथों से अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट करना है, बिल्कुल सॉफ्ट। ये थोड़ा पहले सख्त था तो इस तरह से इसे अपने हाथों से गूंथते गूंथते इसे बिल्कुल नरम करना है। और तभी जितना हल्का ये पेस्ट होगा, उतना ही टेस्ट, उतना ही टेस्टी बनेगा। तो हमें इसमें नमक अच्छे से चेक करना है। इसमें जो हम पेस्ट तैयार करते हैं उसमें नमक थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि हमने इसमें रोटी के अंदर डालना है। तो रोटी आटा तो हमारा पहले से फीका होगा तो अगर हम इसमें नमक हमारा अच्छा नहीं होगा तो हमारी रोटी में कोई भी स्वाद नहीं आएगा। स्वाद तो नमक के साथ ही चढ़ता है तो हमने नमक थोड़ा ज़्यादा डालना है। तो इस तरह से नमक डालने के बाद इसमें अच्छे से इसे जितना इसे इस तरह से हिलाएँगे आप, उतना हल्का ये होगा। और मैंने ले आया है हरा धनिया, और अब मैं इसमें हरा धनिया भी डाल रही हूँ। और हरा धनिया जो होगा उससे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैं इसमें हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। यहाँ देखो मैंने हरा धनिया काट कर, काट दिया और मैं इसमें इसे ऐड कर रही हूँ। ये मेरी भांजी है जो मेरी हेल्प कर रही है हम्म, धनिया कूटने में। और मैंने अब इसमें अच्छे से मिला दिया हरा धनिया। तो आपके पास जो भी हो, गरम मसाले भी हो, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो ये बहुत सॉफ्ट होगा। अब ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया ये पेस्ट। और आप देख रहे हो मैं किस तरह से स्टफिंग कर रही हूँ। तो इस तरह से आपने रोटी को गोल करना है और इसमें स्टफिंग करने के बाद अपने हाथों से चारों तरफ़ से इसे इस तरह से फेरना है और कि ये मसाला रोटी के कोनों कोनों में लग जाए। ऐसे करने से रोटी के कोनों को, रोटी के कोने कोने तक ये जो स्टफिंग है वो पहुँचती है। तो गाइस आप भी इस तरह से करके देखिएगा और आप इस तरह से आप भी बनाइएगा रोटियाँ। तो ये बहुत ही टेस्टी होती है। अगर ये पेस्ट कोनों कोनों में लगेगा तभी ये बहुत टेस्टी होगी। खाने में तभी मज़ा आएगा जब चारों तरफ़ पेस्ट लगा होगा।
इस तरह से हमने इसमें स्टफिंग करनी है और स्टफिंग करने के बाद हमने इन रोटियों को नीचे किसी कपड़े के ऊपर इस तरह से रखना है। इस तरह से रखने से जो रोटियाँ होती है वो हल्की होती है। हल्की यानी कि आप एकदम से अगर कढ़ाई में डाल दोगे तो वो उतनी सॉफ्ट नहीं बनेगी जितना पहले रखने के बाद, स्टफिंग करने के बाद हमें रोटियों को नीचे रखना है और फिर उस पाँच दस मिनट के बाद एक एक करके बाहर इस तरह से कढ़ाई में से ले जाना है।
जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर निकाल दिया है गर्मा गर्म कचौरियाँ। तो हमने यहाँ पर बना दिया। यहाँ देखो किस तरह से हम इसे कचौरी को कढ़ाई में डाल रहे हैं। आप देख रहे हो यहाँ का व्यूज़, जैसे कि आपको ये लग रहा है कि ये बाहर है। हाँ, ये किचन के बाहर हमने बनाया है। तो बाहर हम बना रहे हैं कचौरियाँ क्योंकि अंदर जो लोहे का जो चूल्हा है उसमें अच्छे से नहीं बनती है कचौरियाँ, तो इसीलिए हम इसे बाहर खुली आँच में इसे पका रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ निकल रही है गर्मा गर्म कचौरियाँ। और आपको तो पता है ऐसे मौसम में अगर गर्मा गर्म चाय के साथ कचौरी मिल जाए तो स्वाद का स्वाद तो लाजवाब होगा ही। इसीलिए हमने सोचा कि आज कचौरियाँ बनाएँ और मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो गाइज़ मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से आपने कचौरियाँ बनानी है और कचौरी बनाने के लिए किस तरह से आपने पेस्ट तैयार करना है। तो ठीक उसी प्रकार से आप भी इस तरह से ट्राई करके देखिएगा और मज़ा लीजिएगा। यहाँ देखो कितनी हल्की और कितनी सॉफ्ट बनी है ये कचौरियाँ और बहुत ही हल्की, लाइट और ला, लाजवाब। यहाँ देखो इस तरह से मैं इसे अंदर बेल रही थी और जो मेरी भांजी है वो इसे बाहर ले आकर कढ़ाई में इसे फ्राई कर रही है। तो मैं और मेरी भांजी दोनों इसी काम में लगे हुए थे।
तो गाइज़ आप देख रहे हो यहाँ पर किस तरह से बन गई है कचौरियाँ और बन के हो गई है तैयार। यहाँ देखो किस तरह से इसमें अच्छे से अंदर स्टफिंग हुई है। गाइस ये बहुत ही लाजवाब है खाने के लिए और ये चाय के साथ इस टाइम मिल जाए शाम के तीन चार बजे तो खाने में बहुत ही आनंद मिलता है।
तो गाइज़ आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी? मेरी कचौरी की रेसिपी जो मैंने आपके साथ शेयर करी है, आपको कैसी लगी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो गाइज़ आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और कमेंट करना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी नई नई रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी और आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करना। तो फ्रेंड्स मैंने ये आपके लिए स्पेशली तौर पे बनाई थी क्योंकि आज बहुत ही ठंडा मौसम है तो मैं चाहती हूँ कि मैं इस वीडियो को आपके साथ शेयर करूँ। तो तो अब आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।